ज़्यादा चावल खाने से दगा दे सकता है दिल। हमारे देश में गेहूँ के बाद जिस अनाज का सबसे अधिक उपयोग होता है, वह है सफ़ेद चावल। अलग अलग तरीकों से अलग अलग भोजन और पकवान बनाने में चावल का उपयोग पूरे देश में किया जाता है। उत्तरी भारत से लेकर दक्षिणी भारत तक चावल प्रतिदिन डाइट का हिस्सा होता है, यानी चावल के बिना दोपहर का खाना पूरा ही नहीं होता है। पूर्वी उत्तर प्रदेश में तो दोनों समय भी काफ़ी संख्या में लोग चावल खाते हैं। यह पुराने समय के ज़रूरत के हिसाब से ठीक था, लेकिन आज की जीवन शैली में यह नुकसानदायक साबित हो सकता है। देश में हृदय रोगियों की बढ़ रही संख्या के पीछे एक कारण चावल का अधिक सेवन भी हो सकता है, क्योंकि चावल टॉक्सिन्स और आर्सेनिक को अधिक मात्रा में सोख लेता है। अध्ययन में सामने आई बात। वैसे तो चावल सदियों से हमारे भोजन का हिस्सा है और सेहत के लिए बहुत लाभकारी भी होता है, लेकिन देश में तेज़ी से बढ़ते शुगर और हार्ट के मरीजों के दैनिक जीवन पर किए गए अध्ययन में यह बात सामने आई है कि अधिक मात्रा में चावल का सेवन करने और शारीरिक रूप से बहुत एक्टिव ना रहने के कारण चावल का अधिक सेवन इनके शरीर पर बुरा असर पड़ रहा है। अधिक चावल खाने के नुकसान। आपके मन में यह सवाल ज़रूर आ सकता है कि हमारी पुरानी पीढ़ियाँ तो लंबे समय से चावल खाती आ रही हैं, लेकिन उन्हें कोई बीमारी नहीं थी, अब क्यों दिक्कत हो रही है? तो इसका जवाब यह है कि पहले के लोग शारीरिक श्रम बहुत अधिक करते थे, लेकिन आज हमारे जीवन शैली से यह गायब हो रहा है, इसलिए बीमारियाँ बढ़ रही हैं। पहले आने जाने के साधन कम थे, इसलिए लोग हर दिन कई किलोमीटर तक पैदल चला करते थे। इससे उनके शरीर और पाचन तंत्र अच्छे से काम करते थे। महिलाएँ कटाई पिसाई का काम करती थी, पुरुष खेती में बहुत श्रम करते थे। उनकी तुलना में हम आज बहुत अधिक निष्क्रिय हो चुके हैं। इसके साथ ही चावलों में आर्सेनिक बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है, जो कि हृदय संबंधी रोगों के बढ़ने की वजह बन रहा है। चावलों से कार्डियोवास्कुलर डिजीज। मैनचेस्टर और सलफोर्ड विश्वविद्यालय के शोधार्थियों ने अपने शोध में यह पाया है कि जिन जगहों पर किसान चावलों की खेती करते हैं, उन जगहों की मिट्टी में आर्सेनिक अधिक मात्रा में होता है। इसके साथ ही उन क्षेत्रों में अगर बाढ़ अधिक आती है तो चावलों में आर्सेनिक की मात्रा और अधिक बढ़ जाती है। यही आर्सेनिक अन्य टॉक्सिन्स के साथ मिलकर हमारे शरीर में कार्डियोवास्कुलर बीमारी को वजह बनाता है। यह फैक्टर बढ़ाते हैं खतरा। यदि नियमित रूप से चावलों का सेवन करने वाले लोगों में मोटापा हो और धूम्रपान की आदत हो तो हृदय रोग होने की संभावना कई गुना बढ़ जाती है। इसलिए ज़रूरी है कि जो लोग इन आदतों की गिरफ्त में हैं, वो इन पर नियंत्रण रखते हुए चावलों का सीमित मात्रा में सेवन करें और खुद को शारीरिक रूप से क्रियाशील रखें। ऐसे लोगों को शारीरिक श्रम ज़रूर करना चाहिए।
चावल खाने के फ़ायदे भी। प्रतिदिन के भोजन में शामिल चावल शरीर में कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट और विटामिन बी की आपूर्ति करता है। चावलों को मांड के साथ खाना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। निश्चित तौर पर चावल आसानी से पच जाता है, इसलिए डायरिया और अपच होने पर चावल का सेवन करना पेट को आराम मिलता है। अतिसार और पेचिश की समस्या होने पर चावल का प्रयोग गाय के दूध या दही के साथ किया जाता है। पेशाब संबंधी समस्या में चावल के धुले पानी में सोडा और शक्कर मिलाकर पीने से पेशाब की समस्या दूर हो जाती है। इसके अलावा भांग का नशा उतारने में भी इसका प्रयोग होता है। माइग्रेन या आधी सीसी की समस्या होने पर रात को सोने से पहले चावल को शहद के साथ मिलाकर खाने से लाभ होता है। एक सप्ताह ऐसा करने से सिर दर्द की समस्या लगभग समाप्त हो जाती है। धन्यवाद।